नमः शिवाय। Dadi ma इस पाठ के बारे में परिचय हम पूर्व में पढ़ चुके हैं, आज हम पाठ पढ़ेंगे। कमजोरी ही है अपनी, पर सच तो यह है कि ज़रा सी कठिनाई पड़ते बीसों गर्मी, बरसात और वसंत देखने के बाद भी मेरा मन सदा नहीं तो प्रायः अनमना सा हो जाता है। लेखक यहाँ पर कहते हैं कि यह उनकी कमजोरी ही कही जाएगी, पर यही सच है कि जब भी उनके ऊपर थोड़ी सी भी परेशानी आती है, कोई भी कठिनाई आती है, तो बीसों गर्मी बरसात और वसंत देखने के बाद भी, मतलब बहुत सारा समय बीतने के बाद भी उनका मन हमेशा नहीं तो अक्सर दुखी हो जाता है, अनमना सा हो जाता है। मेरे शुभचिंतक मित्र मुंह पर मुझे प्रसन्न करने के लिए आने वाली छुट्टियों की सूचना देते हैं। और लेखक कहते हैं कि जब मैं दुखी हो जाता हूँ, परेशान हो जाता हूँ, तो मेरे जो शुभचिंतक मित्र हैं, जो ऐसा दावा करते हैं कि वो मेरा भला सोचने वाले हैं, मेरा भला चाहने वाले हैं, वे मेरे सामने तो मुझे खुश करने के लिए आने वाली छुट्टियों की सूचना देते हैं और कहते हैं कि छुट्टियां आने वाली हैं, तब तुम अपने घर चले जाना। पर जैसे ही मैं वहाँ से हटता हूँ, मेरे पीठ पीछे वो मुझे बहुत ही कमज़ोर और थोड़ी सी परेशानी से, थोड़ी सी विपरीत परिस्थिति से घबराने वाला कहकर मेरा मजाक उड़ाते हैं। लेखक को ये बात पता है और लेखक सोचते हैं और कहते हैं कि अब मैं कभी उन बातों को नहीं सोचूंगा कि मेरे मित्र मेरा मजाक उड़ाते हैं, मैं इस बारे में अब नहीं सोचूंगा। ठीक है, जाने दो, सोचने से हासिल भी कुछ नहीं होने वाला है, कुछ हो भी नहीं सकता है सोचने से। और वो जब ऐसा सोचते हैं तभी बरबस यानी अनायास ही उनकी आंखों के सामने शरद की शीत किरणों के समान स्वच्छ यानी साफ शीतलता प्रदान करने वाली किसी की धुंधली छाया उनकी आंखों के सामने नाच उठती है। किसी की धुंधली छाया उनकी आंखों के सामने अनायास ही आ जाती है। और वो धुंधली छाया किसकी होती है? धुंधली छाया उनकी दादी की होती है। यहाँ पर शरद की शीत किरणों कहा गया है। शरद ऋतु में जो सूर्य की किरणें होती हैं वो शरीर को उतनी गर्मी नहीं प्रदान करती हैं, बल्कि सूर्य की किरणें शरीर पर जब पड़ती हैं तो शरीर को अच्छा लगता है। इसलिए यहाँ पर शरद की शीत किरणों के समान साफ और ठंडक पहुंचाने वाली उनकी जो दादी की धुंधली सी छाया उनके आंखों के सामने आ जाती है। अब लेखक यहाँ पर अपनी दादी के बारे में, अपने गांव के बारे में सोचने लगते हैं। मुझे लगता है जैसे क्वार के दिन आ गए हैं। लेखक कहते हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि जैसे क्वार के महीने आ गए हैं, क्वार का महीना आ गया है। क्वार का महीना वो होता है जब सितंबर अक्टूबर के समय के बीच के समय की बात होती है। लेखक कहते हैं कि मुझे ऐसा लग रहा है जैसे क्वार का दिन आ गया है, मेरे गांव के चारों ओर पानी ही पानी हिलोरे ले रहा है।
मेरे गाँव के चारों ओर पानी ही पानी हिलोरे ले रहा है। क्वार के दिन आ गए हैं मतलब सितंबर और अक्टूबर के बीच का जो समय होता है, हिंदी में वो क्वार का महीना होता है। और लेखक कहते हैं कि बारिश का मौसम बीत चुका है, पर फिर भी उनके गाँव के चारों ओर पानी लगा हुआ है और दूर के सिवान से बहकर आए हुए, दूर के मैदानों से बहकर, पानी के साथ जो बहकर विभिन्न प्रकार की जंगली घासें जंगली घासें कौन कौन सी थी? मोथा और साई की अधगली घासें, घेऊर और बनप्याज की जड़ें तथा नाना प्रकार की बरसाती घासों के बीज भी उन पानी के साथ बह करके आ गए हैं। और जब उन पानियों पर, गाँव के बाहर जो पानी रुका हुआ है, उन पानी पर जब सूरज की किरणें पड़ती हैं तो वो जो सारी घासें हैं वो पानी के साथ सड़ करके एक विचित्र ही अजीब सी गंध, दुर्गंध छोड़ रही हैं। और बारिश का मौसम चूँकि बीत बीत चुका है तो रास्तों में जो कीचड़ पहले लगा हुआ था, बना हुआ था, वो अब सूख गया है। और गाँव में जो रहने वाले सारे लड़के थे, वो गाँव के किनारे जो पानी लगा हुआ था, वहाँ पर उस पानी में जब सूर्य की किरणें पड़ने से वो जो घासें थी वो सड़ रही थी और उनके सड़ने से पानी जो है वो झाग भरा हो गया था। तो उसी झाग भरे पानी में लड़के कूद करके नहाते थे। लेखक कहते हैं कि अपने अपने मौसम की अपनी अपनी बातें होती हैं, हर मौसम की अपनी अपनी विशेषता होती है। आषाढ़ में यदि आम और जामुन न मिले, आषाढ़ यानी जून और जुलाई के बीच का महीना, उस समय आम पेड़ों पर लगे होते हैं और जामुन का भी मौसम होता है। तो लेखक कहते हैं आषाढ़ के महीने में आम और जामुन न मिले, उन्हें कोई चिंता नहीं, उन्हें कोई परेशानी नहीं। अगहन में चिवड़ा और गुड़ न मिले, ठंड के मौसम में उन्हें चिवड़ा और गुड़ खाने के लिए न मिले, उन्हें तब भी कोई दुख नहीं। चैत के दिनों में लाई के साथ गुड़ की पट्टी न मिले, चैत यानी मार्च के आसपास का महीना, कहते हैं कि उस समय उन्हें लाई के साथ गुड़ की पट्टी न मिले, उन्हें तब भी कोई अफसोस नहीं। पर क्वार के दिनों में इस गंधपूर्ण झाग भरे जल में कूदना न हो तो बड़ा बुरा मालूम होता है। लेखक कहते हैं लेकिन क्वार के महीने में जो गाँव के बाहर ये जो गंधपूर्ण विचित्र गंध वाला ये जो झाग भरा जल है, उसमें यदि मुझे कूद कर नहाने के लिए न मिले तो मुझे बड़ा बुरा लगता है। मैं भीतर ही भीतर हुड़क रहा था, परेशान हो रहा था, दो एक दिन ही तो कूद सका था, नहा धोकर बीमार हो गया। लेखक कहते हैं कि अभी उस झाग भरे जल में मैंने सिर्फ एक दो दिन ही स्नान किया था और उस पानी में नहाकर मैं बीमार पड़ गया। हल्की बीमारी न जाने क्यों मुझे अच्छी लगती है। लेखक कहते हैं कि जब उन्हें हल्का सा बुखार होता है तो उन्हें वो बुखार अच्छा लगता है। थोड़ा थोड़ा ज्वर हो, सर में साधारण दर्द हो और खाने के लिए दिन भर नींबू और साबुन। लेखक कहते हैं कि हल्की बीमारी यानी जब उन्हें हल्का हल्का बुखार हो और सिर में हल्का सा दर्द हो और दिन भर उन्हें खाने के लिए नींबू और साबुन मिलता रहे, तो उन्हें उस बुखार से कोई परेशानी नहीं थी, ऐसी बीमारी उन्हें अच्छी लगती थी। लेकिन इस बार ऐसा नहीं था। बुखार एक बार जो चढ़ा तो वो बढ़ता ही गया, चढ़ता ही गया और बुखार के साथ साथ लेखक को ठंड भी लग रही थी, इसलिए उन्होंने एक एक दो दो रजाई ओढ़ी और जब उनका बुखार उतरा उस समय रात के बारह बज चुके थे, बारह बजे के बाद उनका बुखार उतरा। आज के लिए बस इतना ही। नमः शिवाय।